यमना नगर से एक बड़ी ख़बर सामनी आ रही है यमना नगर के बूढिया गिरेने वाला एक ऐसा व्यक्ति जिसका नाम देबस सेनी बताया जा रहा है जिसने 27-28 अक्तूबर को अपने ही घर से अपनी बेटी की डोली की विदाई दी थी और ऐसे में 3 नमबर को पता चल रह है कि वो पीता नहर में चलांग लगा देता है जी हां बूढ या नहर में उस पीता को किसी गवांग के व्यक्ति के द्वारा चलांग लगाते हुए देखा गया था और इस समय में पहुंच चुकी हूँ यमना नगर के हमीदा हैड़ पर जहाँ पर किसी के द्वारा एक dead body क उपर पानी में तैरते हुए देखा गया है मोके पर रेस्क्यू करने के लिए अमर सिंग और साथी साथ राजीव गोताख और अपनी टीमों के सथ पहुंच चुके हैं तमाम तस्वीरे में आपको दिखा रही हूं लोगों की भीड भी यहां पर बढ़ती नजर आ रही है तस सुसाइड करने पर मजबूर हो जाता है गाओं के व्यक्ति के द्वारा उस पीता को छलंग लगाते हुए देखा गया था परिवार लगातार उस पीता की उस सदस्य की तलाश करता नजर आ रहा था लेकिन आज जब नहर के अंदर किसी व्यक्ति को उपर पानी में तैरते ह हुए देखा गया तो यहां पर रेस्क्यू शुरू किया गया तस्वीरे देख सकते हैं परिवार पहुचने वाला है देखते हैं क्या यह वही देवा सिंग है जिसने अपनी बेटी की धूमधाम से शादी की थी लेकिन वज़े किया हो सकती है सबसे पहलती के दुआरा सु जाने में कामियाबी हासिल कर पाती है गुर्दियाल यहां पर है एक बर जान लेते हैं पुलिस के संग्यान में क्या कुछ मामला आया है और आगे के लिए इसमें क्या कारवाही अमल में लाई जाती है गुर्दियाल जी क्या गयना चाहेंगे एक मामला सामने आया है बुड व्यक्ति ने उसी समय ही हमिद्दा वहां पे सवरी बूढ़िया में ही नहर से शलांग लगाई थी तो यह तो यह तो यह तो नहर में डेड़ बॉड़ी दिखाए दी तो हमने प्रवेट गोता खोर राजीव और सरकारी गोता खोर हमारा जो अमर्चिंग है उनकी मदाद से ड बूढ़िया सच्चों से संपर्ग कर लिए रेड़ बॉड़ी को सीवल होस्पिटल यमनानगर में पुछवा दिया को स्मार्टम के लिए और पुलिस उसकी कारवे बूढ़िया पुलिस द्वारा की जा रही है उसके बारे में किस वजह से उसने बात की है अभी तो उसकी स मामले में घहराई की घहराई में जाकर तप्तीश शुरू हो चुकी है परिवार यहां पर पहाँ चुका है डेड़ बॉड़ी निकाल ली गई है जी हां जीन गोता खर और उनकी टीम के दुवारा रेस्क्यू शुरू किया गया था वो रेस्क्यू पूरा हो चुका है गु से जंप की थी नोने और पाणी में डूब गए थे तो लगातार इसकी अमतलास कर रहे थे च्छटा दिन था तो आज जैसे हम यहां पर डूटी भी कर रहे थे और सर्च भी कर रहे थे तो पता लगा कोई डेड़ बोड़ी यहां पर पहुंची तो हमारी टीम यहां पर सार परिवार वालों ने इसकी पहचान बताई थी कि यह इस तरह के कपड़े डले हुए हैं तो उसको हमने कपड़े से गैस किया और उसकी फोटो वेजी परिवार वालों के पास जिस उसकी पहचान हो पाई कि यह वही है जो पहले डूब है तो पता नहीं चला कि आखिर कर मानसिक तनाओ जैसे कि आजकल आप देखी रहे हो यह मेरे खेल में दस दिन के दिपावली से अब तक कच्छोथा पांचवा वाक्य हो चुका हमारे सामने पहले एक महिला ने चलांग लगा ली थी फिर गोविंद पूरी का लड़का भी बूडिया पुल से गाया उसके बा पहुंच चुकी है आपकी हां जी मेरे को मेरे जोंसे चिलने रहते हैं इरफान हो गया पुर्दूम हो गया इन्होंने डाटबोडी देखी ठीक है वैसी हमने जो इन चारव साव है मिदा चौंकी के उन्हें बता दिया था पॉंच चुक्चिय है ठीक है इन चारव साव को पानी में तेखा गिया वो साड़े आठ नो बजे का टैम था अभी शुरू करने वाले आप रेस्की और जीव यह फिर से यम्नानगर शहर के अंदर नहर के अंदर डेड़ बॉडिस के यह जो मामले है यह लगातार फिर से देखने को मिल रहे है क्या लगता है क्यों एसा हो र कि ऐसे बाद दो डड़ बोडिया हो और उसके बीच में भी गई है ठीक है लुवारी सा मैं भी नहीं पगड़ सकता ठीक है थे यह फिर आज पांच भी ड़ड़ बोड़ी फिर यह हमने इसमें सर्चमार था यह हमारे को दिन ड़ड़ बोड़ी मिलीक ती यह जैसे व्यक्ति की शिनाकत हो गई है तो प्रिवार पहुंचने वाला है मौके पर पिंगभा नही zakतार है, बोर्या का रहने मौके बेंगे बाधका रहने माला है, आकिरकर वजह क्यों हो सकती है लेकिन आज इसी हमीदा हेड़ पर किसी व्यक्ति के द्वारा सुबे के समय यहाँ पर एक व्यक्ति की डेड़ बॉडी को पानी में उपर की तरफ तैरते हुए देखा गिया उसी समय गोता खोरों को इस बारे में सुचना दी मोके पर पुलिस क पहुचने वाली है कपड़ों से अंदाजा लगाया गया है कि यह वही देवा सैनी है और परिवार भी बुर्या से कुछी समय में आप पहुचने वाला है लेकिन सुबे का समय है जैसे जैसे लोगों को यहाँ डेड़ बारे में जो मामला पता लग रहा है वैसे वैसे अगातर बढ़ती नजर आ रहा है रेस्क्यू शुरू होने वाला है लेकिन अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा कि आखिरकार देवा सैनी अपनी बेटी की शादी के बाद सुसाइट करने पर मजबूर क्यूं हो जाता है परिवार पहुंचने वाला है कोशिश करेंगे परिव आप सबी से इस खबर को जादा से जादा शेयर जरूर करें वीडियो जलेली समर्पित के साथ यमना नगर के हमीदा हैट से मैं मंदीब कौर